नमस्कार दोस्तों, Technical Edu Skill में आपका स्वागत है। आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज हम आपको एक मिक्स जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताएंगे जिसमें साइंस भी है, हिस्ट्री भी है, ज्योग्राफी भी है और अन्य सब्जेक्ट भी है। ठीक है, तो इसमें जो है आप पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ बहुत सारा जो है ऑब्जेक्टिव इसमें कवर हो जा रहा है। ठीक है, तो हम चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला स्टार्ट करते हैं हम पहले पेज से। इसमें देखिए प्रमुख गैसों का खोजकर्ता, ठीक है, हाइड्रोजन का आविष्कार किस वैज्ञानिक द्वारा किया गया है, वह है आपके कैंडविस। ठीक है, ऑक्सीजन का आविष्कार जो है प्रिस्टेले द्वारा किया गया है, नाइट्रोजन का रदरफोर्ड द्वारा और क्लोरीन को सीले द्वारा जो है आविष्कार किया गया है। ठीक, तो ये प्रमुख जो गैस है उनके खोजकर्ता हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका ध्रुव का खोज, साउथ पोल का जो है खोज एमंडसन द्वारा किया गया था और नॉर्थ पोल का पियरी द्वारा। ठीक है, अब नेक्स्ट आते हैं हम लोग सूर्य की लांबिक स्थिति। ठीक है, इसमें आपका कर्क रेखा पर 21 जून को सूर्य जो है लंबवत रहता है। ठीक है, और फिर मकर रेखा पर 22 दिसंबर को और विषुवत रेखा पर सालों भर सूर्य जो है लंबवत रहता है। ठीक है, तो ये तीन हो गए आपके इंपॉर्टेंट। अगला है आपका बम का आविष्कार, परमाणु बम का आविष्कार जो है ऑटो हान द्वारा किया गया है। ठीक है, एडवर्ड टेलर जो है हाइड्रोजन बम का आविष्कार किए हैं। ठीक है, आगे है आपका उत्तल और अवतल का नाम। जैसे उत्तल दर्पण जो होता है उसको हम कहते हैं अपसारी और अवतल दर्पण को कहते हैं अभिसारी। ठीक है, उत्तल लेंस को कहते हैं अभिसारी लेंस और अवतल लेंस को कहते हैं अपसारी लेंस। ठीक है, अब आता है दृष्टि दोष के उपचार, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें निकट दृष्टि दोष है उसमें जो है हम अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं और दूरदृष्टि जिसको होता है उसको उसमें जो है उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं और जो अबिंदुकता जिसको होता है उसमें बेलनाकार लेंस, सिलेंड्रिकल और फिर जो है जरा दूरदर्शिता जिसको होता है उसको बाईफोकल लेंस का उपयोग करते हैं। ठीक है, इसमें जो है निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि जो जिसको निकट की वस्तु दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती है। ठीक, ये लगता है कि जो है इसमें निकट की वस्तु जो है निकट की वस्तु दिखाई नहीं देती और दूर का दिखाई देता है, तो इस तरह से नहीं। इसमें निकट में क्या होता है कि जो है निकट की वस्तु दिखाई देती है और दूर की वस्तु नहीं दिखाई देती है। उसी तरह दूरदृष्टि दोष में दूर की वस्तु दिखाई देगी लेकिन निकट की वस्तु दिखाई नहीं देगी। ठीक है, तो ये आपका चार इंपॉर्टेंट है। अगला है प्रकाश की चाल, ये जो है three into ten to the power metre per second निर्वात में होता है और two point two five into ten to the power eight metre per second जल में और two into eight ten to the power eight metre per second कांच में। ठीक है, इसको याद करने का तरीका है तीन सवा दो दो नीच का, ये एक trick है, इसको इस्तेमाल कर सकते हैं हमेशा याद करने के लिए। तीन सवा दो दो नीच का, नीच का मतलब निर्वात, जल और कांच। ठीक है, इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं, तीन सवा दो दो नीच का। अगला है माध्यम की सघनता, इसमें क्या है, माध्यम की सघनता जो है कांच में डेंसिटी ज़्यादा होता है, ठीक है, पानी में उससे कम, वायु में उससे कम और निर्वात में तो खाली होता है, तो इसकी डेंसिटी जो है काफ़ी कम होता है। तो माध्यम की सघनता जो है घटते क्रम में, ठीक है। अन्ना जी का ग्राम रालेगन सिद्धि है, ठीक है, उनका, उनके गांव का नाम रालेगन सिद्धि है, ठीक है। अगला ये इंपॉर्टेंट है आपका विटामिन की खोजकर्ता। इसमें एक Trick है, ए मैं होल सी, बी में हाफ डी। इससे क्या है कि ए का खोज जो है मैकोलम द्वारा किया गया है, बी का मैकोलम द्वारा, सी का होलकट और डी का हाफकिंस, ठीक। तो ये चारों आपको याद करना हो तो Trick के सहायता से ए मैं होल सी, बी में हाफ डी, मतलब ए मैकुलम होलकट सी और बी मैकुलम फिर हाफ हाफकिंस द्वारा डी का। तो ऐसे आप इसको याद कर सकते हैं, ए मैं होल सी, बी में हाफ डी। और विटामिन की सिर्फ पूछा जाए तो फंक ने किया था, ठीक है, सिर्फ विटामिन के बारे में पूछा जाए खोज कौन किया था तो फंक ने, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं हम विटामिन के रासायनिक नाम, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें एक Trick है A B C D E H K रेथा एस कै टोबा ने, A B C D E H K रेथा एस कै टोबा ने, ठीक है। ए से मतलब ए की, ए का जो है जो रासायनिक नाम है उसमें क्या है, रेटिनॉल ए का, और विटामिन बी का थायमिन, सी का एस्कॉर्बिक अम्ल, डी का कैल्सीफेरॉल, ई का टोकोफेरॉल, एच का बायोटिन और के का नैप्थोक्विनोन और किलोक्विनोन। तो ये आपका हो गया, याद करने के लिए आप याद कर सकते हैं A B C D E H K रेथा एस कै टोबान है। बाकी तो आप विटामिन ए की कमी से अच्छे से याद कर लीजिए कि रेटिनॉल, ठीक है, विटा, विटामिन के रासायनिक नाम जो है रेटिनॉल, बी का जो है थायमिन होता है, विटामिन सी का नाम एस्कॉर्बिक अम्ल, ऐसे करके याद कर सकते हैं। और बाकी जो है Trick याद कर लेंगे A B C D E H K रेथा एस के टोबेन है। तो पहला जो अक्षर है उससे आपका एग्जाम में कवर हो जाएगा, ठीक है, अगर आप याद कर लेते हैं तो। नेक्स्ट आता है आपका विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के रासायनिक नाम। इसमें क्या है कि एक दो तीन पाँच छः बारह थारा पैनी पासा, ये Trick आप याद कर लेते हैं तो आप कम से कम छः सात हैं इसमें, इसके रासायनिक नाम आप कवर कर लेंगे विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स के। तो बी वन का रासायनिक नाम क्या है, थायमिन, बी टू का राइबोफ्लोविन फ्लोविन और बी थ्री का पैंटीथेनिक अम्ल और बी फाइव का निकोटिनिक अम्ल और बी सिक्स का पैराडिक्सन, ठीक है, और बी ट्वेल्व का साइनोकोबालामिन, ठीक है। तो ये आपका हो गया विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के रासायनिक नाम। याद करने के लिए Trick है आपका एक दो तीन पाँच छः बारह थारा पैनी पासा, तो आप ऐसे इनका याद कर सकते हैं। अब अगला है विटामिन बी की, बी का रासायनिक नाम बायोटीन होता है, ठीक है, एक अलग है जो Trick से थोड़ा सा अलग है, ठीक है। अब आता है विटामिन की घुलनशीलता।
अब इसमें है बीसी पानी डेका तेल, बीसी पानी और डेका तेल मतलब विटामिन बी और सी जो है पानी में घुलनशील है, और डेका मतलब डी ई के और ए, ये जो है वसा और तेल में घुलनशील होता है, ठीक है। <coughs> तो ये जो है आप बीसी पानी डेका तेल मतलब घुलनशीलता के बारे में जान सकते हैं एज ए trick के रूप में, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है बेंजीन, कार्बन टेट्राक्लोराइड, अल्कोहल इत्यादि कार्बनिक घोलक होता है, ठीक है। आप ये एक शॉर्ट नोट्स है, इसको याद कर सकते हैं। अब बताएं आपका एक और इंपॉर्टेंट विटामिन की कमी से होने वाले रोग। अब इसका trick क्या है, ए बी सी डी ई रबे एस करीब, ठीक है। A B C D E रबे एस करीब। ए की कमी से क्या होता है रतौंधी, बी की कमी से बेरी बेरी, सी की कमी से स्कर्वी, डी की कमी से रिकेट्स और ई की कमी से बंध्यापन, ठीक है। और विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है, हमने गलत लिख दिया है, थक्का नहीं बनता है, ठीक है। यानी कि जिसको विटामिन के की कमी होगी उसको कहीं कटता पिटता है तो क्या होता है, उसमें ज़्यादा खून बह जाएगा, ठीक है। तो विटामिन के की के की जो है कमी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो इसका एक शॉर्ट trick है क्या है, ए बी सी डी ई रबे एस करीब। ए की कमी, ए की कमी से होने वाले रोग हैं रतौंधी, बी से बेरी बेरी, इसी तरह से आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। एक छोटा सा tricks है। दूसरा आपका विटामिन एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक होता है, विटामिन में कैलोरी नहीं होती है। विटामिन शरीर के उपापचय क्रियाओं में सहायक होता है। मनुष्य के शरीर में विटामिनों का संश्लेषण नहीं होता है, बल्कि इसकी आपूर्ति विटामिन युक्त भोजन, हरी सब्जियां, फल इत्यादि से होती है। विटामिन डी एवं के का संश्लेषण हमारे शरीर में होता है। विटामिन डी का संश्लेषण त्वचा के कोलेस्ट्रॉल द्वारा और विटामिन के का संश्लेषण जीवाणुओं द्वारा होती है, ठीक है। ये आपका शॉर्ट नोट्स है। अगला हम लोग बढ़ते हैं भारत के प्रमुख शोध संस्थान अनुसंधान केंद्र जिसको कहते हैं। नई दिल्ली में कौन कौन सा अनुसंधान केंद्र है ये जान लीजिए। कृषि अनुसंधान केंद्र, मौसम विज्ञान अनुसंधान केंद्र, प्रतिरोधक विज्ञान अनुसंधान केंद्र, आयुर्विज्ञान अनुसंधान केंद्र, राजमार्ग प्राधिकरण, सड़क अनुसंधान केंद्र और ट्रैक्टर अनुसंधान केंद्र, ठीक है। तो नई दिल्ली में इतने सारे अनुसंधान केंद्र आपके हैं, ठीक है। तो ये याद आप कर सकते हैं। फिर आता है आपका मुंबई में। मुंबई में कितने जो है अनुसंधान संस्थान है, इसमें Tata institute of fundamental research, भूचुंबकीय भाभा जो है परमाणु अनुसंधान केंद्र जो कि मुंबई में है आपके ट्राम्बे, ठीक है। कोलकाता में क्या है, कांच तथा मृत्तिका रासायनिक जैविकी पुरातत्विक सर्वेक्षण विभाग, जूट प्रौद्योगिकी, ठीक है। तो ये कोलकाता में ये अनुसंधान केंद्र है, ठीक है। अगले की तरफ बढ़ते हैं हम, इसमें है गन्ना। गन्ना जो है अभी कोयम्बटूर ना होकर के लखनऊ हो गया है, ठीक है। तो आप इसको लखनऊ कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये कोयम्बटूर नहीं मारिएगा, अगर अगर पूछा जाता है तो इसमें जो है ये लखनऊ हो जाएगा। गन्ना अनुसंधान केंद्र जो है पहले कोयम्बटूर था, अब जो है नए में लखनऊ हो गया है। और तंबाकू का क्या है, राजमंदुरी, ठीक है। चीनी अनुसंधान केंद्र का है कानपुर, डेयरी जो है करनाल में है, चमड़ा चेन्नई और औषधि लखनऊ, रमण बेंगलोर, धातु जो है जमशेदपुर, कपड़ा अहमदाबाद, पेट्रोलियम का देहरादून, खाद का मैसूर, भवन का रुड़की, विद्युत रासायनिक जो है कुराईकुड़ी और यांत्रिकी दुर्गापुर में, ठीक है। ये है आपका। नमक का क्या है भावनगर, भूभौतिकी का हैदराबाद, नारियल का कासरगोड, आलू का शिमला, वन का देहरादून, लाह का रांची, ईंधन का जल गोड़ा, खनन का धनबाद, ये हो गया आपका। और आपका नेक्स्ट है सर्वेक्षण जो है आपका है देहरादून, मौसम वेधशाला का पुणे, और इधर आपका जो है जीवाणु का चंडीगढ़, प्लाज्मा का गांधीनगर, खगोल का बेंगलोर, समुद्र विज्ञान का पणजी, डीजल का वाराणसी, वनस्पति का लखनऊ, ठीक है। उसके बाद आता है पर्यावरण इंजीनियरिंग का नागपुर, ठीक है। औद्योगिकी विष विज्ञान जो है लखनऊ में है, और कोशिका तथा आणविक जीव हैदराबाद में, डीएनए जो है हैदराबाद में है, मस्तिष्क गुड़गांव में है, और इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड जो है जलाहली में है, चावल का कटक। तो ये हो गया आपका अनुसंधान केंद्र इंपॉर्टेंट जो है, ठीक है। एक बार और आप ये कर सकते हैं, इसमें लखनऊ जो है में क्या क्या है, औषधि, विष और वनस्पति, ठीक है, ये तीन है जो अनुसंधान केंद्र। और दूसरा आपका गन्ना वाला भी हो जाएगा, कोयम्बटूर मान लीजिए अभी गन्ना ये नहीं है, कानपुर चीनी, ठीक है, और चेन्नई चमड़ा, बेंगलोर रमण और खगोल, ठीक है, और पुणे मौसम वेधशाला, हैदराबाद में भूभौतिकी, डीएनए, कोशिका तथा आणविक जीव है, धनबाद में जो है खनन है, और शिमला में आलू, भावनगर में नमक, रांची में लाह और रुड़की भवन, ठीक है। देहरादून में क्या है, ऊन, ऊन जो है, और वन पेट्रोलियम सर्वेक्षण विभाग, पणजी में समुद्र, राजमंदुरी में क्या है तंबाकू, करनाल में डेयरी, जमशेदपुर में धातु, अहमदाबाद में कपड़ा, ठीक है, ये हो गया। और गुड़गांव में मस्तिष्क, ये अनुसंधान केंद्र आपके हैं। इसमें क्या है, एक trick है, जवाहर गंगा राणा इंदिरा सर्कुल थप्पा भाखड़ा, ठीक है, आपको याद करना है, जवाहर गंगा राणा इंदिरा सर्कुल थप्पा भाखड़ा, ठीक है। इसमें ये तीन जो है, तीन चंबल और पांच सतलज, ठीक, इसमें क्या है, तीन चंबल और पांच सतलज, मतलब ये कि जवाहर गंगा और राणा जो है चंबल नदी पे है, चंबल नदी पे है, ठीक है, और ये परियोजना है। और इंदिरा, सरकुल, थप्पा और भाखड़ा, ये पांच हैं परियोजनाएं जो कि सतलज नदी पे हैं। इस तरह आपको <coughs> याद करना है, ठीक है। जवाहर, गंगा, राणा, इंदिरा, सरकुल, थप्पा, भाखड़ा, मतलब तीन चंबल पांच सतलज, तीन चंबल नदी पे ये परियोजनाएं हैं और ये पांचों जो है सतलज नदी पे परियोजनाएं हैं। इसमें जो है जवाहर गांधी परियोजनाएं हैं जो कि राजस्थान में है, गंगा सागर मध्य प्रदेश में है, इंदिरा गांधी सागर पंजाब में है, राणा प्रताप सागर वो राजस्थान में है, और फिर आपका सरहिंद नहर पंजाब में है, और उसके बाद आता है आपका कोल डैम हिमाचल प्रदेश, और थप्पा झाकरी ये भी जो है हिमाचल प्रदेश, और भाखड़ा नांगल बांध पंजाब में। अच्छा, एक चीज़ और है इसमें, भाखड़ा नांगल बांध जो है परियोजना भारत का सबसे ऊंचा बांध है, ठीक है, और ये कहाँ पे स्थित है? पंजाब में स्थित है, ठीक है। दूसरा है आपका एक trick, नागा नाग टिहरी हीरा फरतुल उक्का काकड़ा क्रीको गंभा झे ताता, ठीक। ये जितनी परियोजनाएं हैं उसके समक्ष जो नीचे जो नदियों का नाम है उस पे है, ठीक है। मतलब नागा अर्जुन सागर परियोजना, ठीक है, कृष्णा नदी पे, नागपुर शक्तिगिरी जो है कोराड़ी, इसी तरह आपको याद कर लेना है। नागा नाग टिहरी हीरा फरतुल उक्का काकड़ा क्रीको गंभा झे ताता, ठीक। ये आपका होगा नागा वाला जो है कृष्णा, और नाग ये कोराड़ी, टिहरी जो है भागीरथी जो कि जिसको गंगा कहते हैं, हीरा जो है महानदी, ठीक है। इसी तरह से आपका ये सब है, ठीक है, इसी तरह आपको याद करना है। अब आपका आता है इसमें नागा अर्जुन सागर परियोजना कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में। नागपुर शक्तिगिरी महाराष्ट्र में है। टिहरी बांध परियोजना उत्तराखंड में है, ठीक है। हीराकुंड बांध परियोजना उड़ीसा में है। फरक्का बांध पश्चिम बंगाल में है, और तुलबुल परियोजना जो है जम्मू कश्मीर में, और उकाई परियोजना गुजरात, और काकड़ापारा गुजरात में है। ये आपकी इतने परियोजनाएं हैं इंपॉर्टेंट, ठीक है। उसके बाद और भी परियोजनाएं हैं, ठीक है, नीचे आ, आपका दिया हुआ है, ये आप याद कर लीजिएगा। दुर्गा पंचेत, इडुकी टीला, सलादुल वाण, मालप्रभा, ठीक है, ये आपका है। नीचे दादा पेबे चीची शोभा, ऐसे आपको याद कर सकते हैं, लेकिन ये trick अच्छा नहीं है। तो जो नीचे आप देख रहे हैं, नीचे दुर्गा बैराज परियोजना जो है दामोदर नदी पे है। उसी तरह पंचेत बांध झारखंड दामोदर नदी पे है, ठीक है। ये आप कहीं नोट कर लीजिएगा और हम इसको बता दे रहे हैं। नीचे दुर्गा बैराज परियोजना वेस्ट बंगाल, पंचेत बांध झारखंड, इडुकी केरल में, और माता टीला यूपी में, सलाल जो है जम्मू कश्मीर में, दुलहस्ती जम्मू कश्मीर में, वाण सागर एमपी में, और मालप्रभा कर्नाटक में, ठीक है। ये हो गया आपका। अगला है आपका ये आ, कुछ और इम्पोर्टेंट है इसमें। गोदावरी नदी पे जो है कौन कौन सी परियोजनाएं हैं, ये आपका ये रहा पोचमपाद, ठीक है, जायकावाड़ी, ठीक है, दामोदर नदी पे दुर्गा बैराज, और ये है आपका, ठीक, चिनाव नदी पे सतलज, भीमा पे पावना, रावी नदी पे रंजीत सागर बांध परियोजना, ठीक है, घाट प्रभा जो है हिडकल, बेतवा नदी पर माता टीला परियोजना और सोन नदी पे वाण सागर परियोजना, ठीक है। उसी तरह से पेरियार नदी पर इडु इडुकी परियोजना, भागीरथी पे टिहरी बांध, ठीक है, महानदी पर हीराकुंड और कृष्णा पे जो है नागार्जुन, और आपका जो है आता है गंगा भागीरथी जो है कि जो है फरक्का, ठीक है, कोराड़ी जो है नदी पे नागपुर शक्तिगिरी परियोजना, चिनाब नदी पे दुलहस्ती परियोजना और सतलज, ठीक है, उसका झेलम नदी पे तुलबुल परियोजना, ये सब इंपॉर्टेंट है। ब्यास नदी पर पोंग, नर्मदा पे सरदार सरोवर परियोजनाएं हैं, ठीक है। इसके अलावा जितने भी परियोजनाएं हैं उसके नाम से ही नदी का बोध होता है, जैसे व्यास परियोजना, दामोदर परियोजना, चंबल परियोजना, वो उसी नदी पे है तो उसके नाम से वो बोध हो जाएगा, तो ये आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। अगला आपका हरिवंश राय बच्चन की प्रमुख रचना, इसमें है दमनी, दमनी दस दोपान से सोपान तक, मधुबाला, मधु मधुशाला, मधुकलश, ठीक है, और <clears throat> नी से जो है निशा निमंत्रण, ये जो है आपका हरिवंश राय बच्चन की प्रमुख रचना है। ये आपके जो है दमनी, जिसमें दस से दस तो द्वार से सोपान तक, म से मधुबाला, मधुशाला, मधुकलश, नी से निशा निमंत्रण, ठीक है, इस तरह से आप याद कर सकते हैं। अब आता है प्रेमचंद की प्रमुख रचना, प्रेमा मैं शोनिक से रंगों का गमन, ये आपका trick, इससे आप याद कर सकते हैं। प्रे से प्रेमाश्रय प्रेम पचीसी, ठीक है, माँ से जो है मानसरोवर, ठीक, और मैं से मैदान वफा, शो से सोजे वतन, और नी से निर्मला, क से कफन करबला और कर्मभूमि, ठीक है, से से जो है सेवा सदन, रंग से रंगभूमि, गो से गोदान, का से कायाकल्प और गबन, ठीक है, प्रेमा मैं प्रेमा मैशोनिक से रंगों का गमन, ये आपकी जो है प्रेमचंद्र की प्रमुख रचनाएं हैं, ठीक। अब आता है प्रेमचंद के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं क्या है। प्रेमचंद के बचपन का नाम धनपत राय था, ठीक है। प्रेमचंद उत्तर प्रदेश के देवरिया जिला के निवासी थे। प्रेमचंद को कथा सम्राट एवं कलम का जादूगर कहा जाता है, ठीक है। गोदान प्रेमचंद की सबसे प्रमुख रचना है, ठीक है। होरी एवं गोबर गोदान का मुख्य पात्र हैं, ठीक है। और कलम का सिपाही राम वृक्ष बेनीपुरी को कहा जाता है। कलम का जादूगर और कलम का सिपाही दो अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है। अब बताए आपका रामधारी सिंह दिनकर का प्रमुख रचना। अब इसमें कुछ ये trick है, रे उपहार कुसंगी हुंकार। रे से क्या है रेणुका, उ से उर्वशी, परशुराम की प्रतिज्ञा हारे का हरिनाम और रश्मि रथी कुरुक्षेत्र संगीत संस्कृति के चार अध्याय, ठीक है, और गीत और हुंकार, ठीक है, रे उपहार कुशंगी हुंकार, ये आपके रामधारी सिंह दिनकर के प्रमुख रचनाएं हैं। अब रामधारी सिंह दिनकर के बारे में थोड़ा सा इसमें है। रामधारी सिंह दिनकर को भारत का राष्ट्र कवि कहा जाता है। इन्हें उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में उर्वशी की रचना हेतु ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, ठीक है। रामधारी सिंह दिनकर बिहार के बेगूसराय जिला के थे, ठीक है। ये कहाँ के थे? बेगूसराय जिला के थे। वास्तविक राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त को कहा जाता है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट, महादेशों के प्रतीक रंग, यूनी एपी अमला आ, ठीक है, और आफ्रिका आफ्रिकाला रंगना चा। ये trick है, अगर आपको trick पसंद है तो trick से याद कर लीजिए, नहीं तो ऐसे पसंद है तो ऐसे याद कर लीजिए। यूनी यानी यूरोप का प्रतीक क्या है? नीला। एशिया का पीला, अमेरिका दोनों जो है उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका दोनों का लाल, और ऑस्ट्रेलिया का हरा, अफ्रीका का काला, ये तो सब लोग जानते हैं, ठीक। अंटार्कटिका महादेश का कोई कलर कोड नहीं होता है, ठीक है। तो इसमें जो है बाकी महादेशों के कलर एक सिर्फ जो है अंटार्कटिका महादेश का जो है कोई कलर कोड नहीं होता है, ठीक है। तो ये आप ऐसे trick से याद कर लीजिए तो फिर जैसे आपको इच्छा, जैसे आपको अच्छा लगे वैसे याद कर सकते हैं। अब आता है आपका एशिया सबसे बड़ा महादेश है, ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा महादेश है, अंटार्कटिका निर्जन महादेश है, यूरोप सबसे विकसित महादेश है, अफ्रीका अत्यंत पिछड़ा महादेश है, ठीक है। ये आपका हो गया। अब आता है विश्व के महाद्वीप या महादेश, टोटल कितने हैं? अफ्रीका महादेश, यूरोप महादेश, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका, ठीक है। ये आपके सात महादेश हो गए। अब ये विश्व के <coughs> हैं आपके महासागर। महासागर कौन कौन से हैं? पैसिफिक प्रशांत महासागर, और उसके बाद अटलांटिक महासागर, उसके बाद हिंद महासागर, और नॉर्थ पोल ओशियन जो है आपका आर्कटिक महासागर और अंटार्कटिका अंटार्कटिक महासागर। ये पांच महासागर हैं, ठीक है। अब इसमें है प्रशांत महासागर सबसे बड़ा और सबसे गहरा महासागर है, ठीक है। मेरियाना गर्त जो है सबसे गहरा गर्त है, ठीक है, जिसकी गहराई कम से कम ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर है, कम से कम ग्यारह किलोमीटर के आसपास होगा, ठीक है। और प्रशांत महासागर में है, ठीक है। आर्कटिक महासागर सबसे छोटा महासागर है। अंटा अंटार्कटिक महासागर में सालों जो है सालों भर जो है बर्फ जमा रहता है, ठीक है। इस कारण से कुछ भूगोल शास्त्री इसे महासागर मानने से इनकार करते हैं, क्योंकि वहाँ पे हमेशा बर्फ रहता है तो कोई रहता ही नहीं है, लेकिन फिलहाल जो है महासागर है, ठीक है। हिंद महासागर को अर्ध महासागर कहा जाता है क्योंकि इसका विस्तार दक्षिणी गोलार्ध में ही है, ठीक है। अटलांटिक महासागर को ब्लाइंड ओशियन भी कहा जाता है, ठीक। सुंडा गर्त हिंद महासागर का सबसे गहरा गर्त है, इसकी ऊंचाई कम से कम जो है इक्यासी सौ बावन मीटर है, ठीक है।
ये आपका हो गया महासागर। अगला आता है प्रमुख विद्युत चुंबकीय तरंग। इसमें है <coughs> गामा किरणें। इसका खोज किसने किया था? वैकुरल ने, ठीक है। इसका तरंग दैर्ध्य जो लिखा हुआ है ten to the power minus fourteen metre से ten to the power minus ten metre तक, ठीक है। यहाँ पे ten to the power twenty two, ten to the power eighteen, ये हर्ट्ज जो है आवृत्ति है। उसी तरह से एक्स किरण का खोजकर्ता कौन है? रॉन्टजन, और इसका तरंग दैर्ध्य जितना दिया हुआ और आवृत्ति इतनी है, ठीक है। पराबैंगनी किरणें का क्या है? रीटर, और बाकी तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति यहाँ पे है। दृश्य विकिरण को न्यूटन द्वारा आविष्कार किया गया है। बाकी आपका यहाँ पे देख रहे हैं ये तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति यहाँ पे है, ठीक है। और रक्त विकिरण को हर्शेल द्वारा आविष्कार किया गया है। लघु रेडियो रेडियो तरंगे जो है उसको जो है हेनरिक हर्ट्ज द्वारा आविष्कार किया गया है, ठीक है। दीर्घ रेडियो तरंगे जो है उसको मार्कोनी द्वारा आविष्कार किया गया है, ठीक। अब आता है आपका ध्वनि एक क्या है? अनुदैर्ध्य तरंग है, ठीक है। निम्न तरंगे विद्युत चुंबकीय नहीं, ये जो ये जो है विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। उसमें कौन कौन से हैं? कैथोड किरणें, कैनाल किरणें, अल्फा, बीटा, ध्वनि तरंगे और पराश्रय तरंगे। ये जो है विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं है, ठीक है। अगला आता है आपका कुंभ स्थल। अब देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए है कि कहीं ना कहीं एक सवाल तो रहता ही है किसी एग्जाम में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। कुंभ स्थल जो है आपका हर एक तीन तीन साल पे होता है एक के बाद, ठीक है, और एक जगह पे देखा जाए तो बारह साल के बाद आता है। फिर उज्जैन में जो है, जो मध्य प्रदेश में है, क्षिप्रा नदी के किनारे, ठीक है, <clears throat> वहाँ पे कुंभ मेला लगता है, ठीक। प्रयागराज, ठीक है, जो कि उत्तर प्रदेश में है, और संगम के किनारे जहाँ पे गंगा यमुना संगम है वहाँ पे कुंभ मेला लगता है, ठीक। उसके बाद है नासिक गोदावरी नदी के किनारे। कैसे भी पूछा जा सकता है कि उज्जैन जो है, उज्जैन में किस नदी के किनारे कुंभ मेला मनाया जाता है, ठीक है। ऐसे पूछा जा सकता है कुंभ मेला कितने साल के बाद मनाया जाता है। तो एक जगह पे देखा जाए तो वो है बारह साल में, और जैसे मान लीजिए उज्जैन में हुआ है तो प्रयागराज में जब होगा तो वो तीन साल के बाद होगा। तीन तीन साल के अंतराल पे जो है होता है कुंभ मेला मनाया जाता है, और एक जगह की बात करें तो वो बारह साल बाद फिर वहाँ पे कुंभ मेला लगता है, ठीक है। और हरिद्वार में क्या है, गंगा नदी के किनारे, <coughs> ठीक है। ये चार आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। कुंभ मेला प्रत्येक तीन साल बाद बारी बारी से चारों स्थलों पर लगता है, ठीक है, और किसी एक स्थल पर बारह सालों के बाद कुंभ मेला लगता है। ये काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब आता है आपका प्रमुख भारतीय लेखक एवं उनकी पुस्तक, ठीक है। विष्णु शर्मा, इसमें क्या है, विष्णु शर्मा जो है पंचतंत्र, ठीक है, किताब लिखे हैं, और वात्स्यायन जो है कामसूत्र का किताब लिखे हैं, चाणक्य जो है अर्थशास्त्र का किताब लिखे हैं, वेद व्यास कौन कौन से लिखे हैं, भागवत गीता और महाभारत, ठीक है। कालिदास जो है कुमार संभवम, रघुवंशम, अभिज्ञान शकुंतलम, ठीक है, ये कालिदास द्वारा लिखा गया है, और जयदेव द्वारा गीत गोविंद, मालिक मोहम्मद जायसी द्वारा पद्मावत, ठीक है, कबीरदास द्वारा बीजक, रमणी और सबद, ठीक है। कुलदीप नायर जो कि है जजमेंट, डिस्टेंट नर्वस और India the critical years in jail और इंडिया आफ्टर नेहरू, ठीक है, और बिटवीन the lines, ये जो है बुक जो है कुलदीप नायर द्वारा लिखा गया है। रविंद्र नगर रविंद्र नाथ टैगोर द्वारा कौन कौन सा जो है लिखा गया है, चित्रांगद, चित्रांगदा और गीतांजलि, विसर्जन, गार्डनर, हंगरी स्टोन्स और गोरा और चंडालिका, ये जो है रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा ये किताब लिखा गया है। अब है आपका मैथिली शरणगुप्त, भारत भारती, ठीक है, doctor S Radhakrishnan Indian philosophy, ठीक है, इंदिरा गांधी द्वारा जो है इंटरनल इंडिया लिखा गया है बुक, जयशंकर प्रसाद हैं वो लिखे हैं कामायनी, आंसू और लहर, ठीक है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जो है अनामिका और परिमल लिखे हैं, महादेवी वर्मा लिखे हैं यामा, सरोजनी नायडू द्वारा गोल्डन थ्रेशोल्ड और ब्रोकन विंग्स लिखा गया है, ठीक है, सुमित्रानंद पंत द्वारा पल्लव और चिदम्बरा ये बुक लिखा गया है। उसके बाद आता है आपका रामधारी सिंह दिनकर द्वारा कुरुक्षेत्र और उर्वशी लिखा गया है। अब इसमें प्रमुख विदेशी लेखक एवं उनकी पुस्तक, इसमें जो एडम स्मिथ द्वारा क्या कौन सा बुक लिखा गया है, wealth of nations, Albert Einstein द्वारा the world as I see it, ठीक है, और न्यूटन द्वारा प्रिंसिपिया, शेक्सपियर द्वारा जो है कॉमेडी ऑफ, ठीक है, एर्स और as you like it, Midsummer Night's Dream, Hamlet, King Lear और ओथेलो, ये जो है शेक्सपियर द्वारा ये बुक लिखा गया है। उसके बाद आता है आपका एडोल्फ हिटलर, इन्होंने जो बुक लिखा है वो है मीन कैम्प, मेन कैम्प है ना, मेन कैम्प ये काफ़ी महत्वपूर्ण है जो कई बार पूछा गया है, ठीक है। अरस्तु जो है पॉलिटिक्स और अर्थशास्त्र लिखे हैं, और हेराल्ड मैकमिलन ये है राइजिंग द स्टॉर्म, ठीक, एडवर्ड थॉमसन द्वारा फेयरवेल टू इंडिया ये बुक लिखा गया है, ठीक है। ये कुछ न्यूनतम विख्यात हैं, ठीक है, PV Narasimha Rao the insider, ठीक है, और ये आपका मैडोना ये लिखा गया है, Mother Teresa down the memory lane, C Subramaniam turning point, C doctor Sitakant Mahapatra beyond the war, Sonia Gandhi Rajiv के बारे, राजीव एक बुक है उस उसके बारे में लिखे हैं, ठीक है, और आंग सान सू की, ठीक है, ये जो है फ्रीडम फ्रॉम फियर, और लाल कृष्ण आडवाणी द्वारा माई कंट्री my life लिखा गया है। कपिल देव जो हैं वो लिखे स्ट्रेट फ्रॉम the heart, ठीक है। मनोहर जोशी क्या लिखे हैं? स्पीकर्स डायरी। और एपीजे अब्दुल कलाम जी द्वारा क्या लिखा गया? Ignited minds wings of fire, ये दो किताबें उनके द्वारा लिखी गई है। अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा जो है लिखी गई है राजनीति की रपटीली राहें और संसद के तीन दशक। नवीन चावला द्वारा मदर टेरेसा बुक लिखा गया है। पी पीसी अलेक्जेंडर द्वारा जो है द पेरिल्स ऑफ डेमोक्रेसी, ठीक है। मेनका गांधी द्वारा heads and tales, Tushar Gandhi द्वारा let's kill Gandhi, ठीक है, ये बुक लिखा गया है। अब बताए आपका नेपाल से पड़ोसी भारत के राज्य, ठीक है, नेपाल से कौन कौन से सटे हैं भारत के पड़ोसी, ठीक है, राज्य जो उसमें आता है आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है, पश्चिम बंगाल, बिहार, सिक्किम और उत्तराखंड, ये पांच जो हैं आपके नेपाल से सटे हैं। अब आता है भूटान से पड़ोसी भारत के राज्य, उसमें है अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, असम और पश्चिम बंगाल, ठीक है, ये चार जो है राज्य हैं जो कि भूटान से सटे हैं। चीन से कौन कौन सा है? हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर। लेकिन अब जम्मू कश्मीर अब राज्य नहीं रहा, अब यहाँ पे आपका चार ही होगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका जम्मू कश्मीर यहाँ से राज्य से हट गया है, ठीक है। अब वो क्या हो गया है? यूनियन टेरिटरीज, ठीक है। जम्मू कश्मीर क्या हो गया? यूनियन टेरिटरीज, है ना। तो आप हम इसमें क्या हो जाएगा अब चीन का चार ही हो जाएगा। अगला आता है पाकिस्तान से पड़ोसी भारत के राज्य, वो आपका पंजाब, गुजरात, राजस्थान, जम्मू कश्मीर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? फिर जम्मू कश्मीर हट जाएगा, अब हो जाएगा आपका <coughs> तीन राज्य जो पाकिस्तान के पड़ोसी राज्य हैं, ठीक है। पंगू राज है इसमें, पंगुरा सिर्फ रह जाएगा, जम्मू कश्मीर यहाँ पे अब हट जाएगा। बांग्लादेश के हैं पांच, इसमें है आपका असम, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय। ये पांच राज्य हैं जो बांग्लादेश के पड़ोसी हैं, जो कि सटे हैं, ठीक है। भारत के पड़ोसी देश कितने हैं पड़ोसी देश? पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, चीन, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार। ये सात देश हैं जो कि भारत के पड़ोसी देश हैं, ठीक है। अब भारत के पूर्व तटीय राज्य, मतलब जो उधर पूरब के साइड में जो है समुद्र से घिरा हुआ है, तो वह है आपका आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु और उड़ीसा। ये हैं चार आपके। अगला है आपका कर्क रेखा पर स्थित भारतीय राज्य, ठीक है। कर्क रेखा जो है उस पर कितने भारत के राज्य उस पर पड़ते हैं, तो वो है आपका मित्र पर गमछा झार। ये आपका Trick है याद करने के लिए। मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड, ठीक है। तो ये आपका हो गया मित्र पर गमछा झार। कर्क रेखा पर आठ है टोटल भारतीय राज्य, ठीक है। तो ये पूछ पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सा कर्क रेखा पर स्थित नहीं है, और इसमें तीन ऑप्शन रहेगा, आपका गलत रहेगा, एक सही रहेगा, आपको मानना रहेगा उसमें, ठीक है। तो मित्र पर गमछा झार, ये trick से आप याद कर सकते हैं। टोटल आठ राज्य जो कर्क रेखा पर स्थित हैं, ठीक है। मानक यामोत्तर रेखा पर स्थित भारतीय कितने हैं? पाँच राज्य हैं, ठीक है, जो कि उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश हैं, ठीक है, ये पाँच राज्य हैं। उसके बाद आता है म्यांमार से पड़ोसी भारत के राज्य हो जाएंगे अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड और मिजोरम। ये आपका चार हैं पड़ोसी भारत के राज्यों की म्यांमार से सटे हैं। अब बताए आपका महापुरुषों के समाधि स्थल, ये कुछ trick है। इसमें है इंद्र की शक्ति जग में समता, वीर हैं राजीव लाल विजय, बापू करे राज, चाचे हैं शांत, मे, मेरी अभय चौधरी किसान। ये आप trick से याद कर लीजिए या तो फिर ऐसे याद कर लीजिए। इंदिरा गांधी का समाधि स्थल कहाँ पे? शक्ति स्थल, ठीक है। <laughs> जगजीवन राम का समता स्थल, राजीव गांधी का वीरभूमि, लाल बहादुर शास्त्री का विजय घाट, महात्मा गांधी का राजघाट, जवाहरलाल नेहरू का शांतिवन, मोरारजी देसाई का अभय घाट, चौधरी चरण सिंह का किसान घाट, ठीक है। तो ये आपके हो गए महापुरुषों के समाधि स्थल। या तो आप trick से याद कर लीजिए, ऐसे आप याद कर लेते तभी ठीक है। अब आता है कर्क रेखा पर स्थित देश, ठीक है। इसमें है Taiwan, India, Saudi Arab, Mexico, Myanmar, चीन, बांग्लादेश, ओमान, अल्जीरिया, लीबिया, मिस्र, वेस्ट सहारा, यूएई और मॉरिटानिया और माली, ठीक है। इतने देश हैं जो कि कर्क रेखा पर स्थित हैं, ठीक है। विषुवत रेखा पर स्थित देश कौन कौन से हैं? वो है आपका Kenya, Brazil, Indonesia, Ecuador, Colombia, Guyana, Somalia, Uganda, Congo और कांगो गणराज्य। इतने देश हैं जो कि विषुवत रेखा पर स्थित हैं। अब आता है राजस्थान की झील का नाम। इसमें है देखिए डिडवाना झील है, पिछौला झील है, जयसमंदर झील है, राजसमंदर झील है, फतेह सागर झील है, सांभर झील है और लूरकस झील है। ये ये इतने झील हैं जो कि राजस्थान के झील के नाम है, मतलब राजस्थान में ये झील हैं, ठीक है। जीरो डिग्री अक्षांश को विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा कहते हैं। प्रमुख ग्रह के उपनाम, इसमें उपनाम है ग्रह के पृथ्वी नीला, शुक्र चमकीला, अरुण वरुण हरा, शनि काला, बृहस्पति पीला, मंगल लाल, ठीक है। ये प्रमुख ग्रह के जो है उपनाम यानी किससे जो है उनका बोध होता है। पृथ्वी को हम नीला ग्रह कहते हैं, ठीक है, शुक्र को चमकीला ग्रह कहते हैं, उसी तरह अरुण वरुण को हरा ग्रह कहते हैं, शनि को काला, बृहस्पति को पीला और मंगल को लाल, लाल ग्रह कहते हैं, ठीक है। अब आता है मकर रेखा पर स्थित देश। इसमें है आपका जो Argentina, Paraguay, Chile, Mozambique, South Africa, Madagascar, Brazil, Australia, Botswana और नामीबिया, ठीक है। इतने सारे देश हैं जो मकर रेखा पर स्थित हैं। क्षेत्रफल के दृष्टि से भारत से बड़ा देश छः है, जिसमें सबसे बड़ा देश है रसिया, फिर उसके बाद आता है कनाडा, फिर चाइना, यूएसए, ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया और बाद में सातवें स्थान पे अपना जो है इंडिया है, ठीक है। तो टोटल जो है हमसे बड़े जो देश हैं जिसमें क्षेत्रफल की दृष्टि से जो ज़्यादा है वो है आपका छः और सातवें पे आता है आपका इंडिया, ठीक है। आंध्र प्रदेश के झील के नाम है हुसैन सागर झील, कोलेरू झील। और उसके बाद है अटलांटिक महासागर की जलधारा, ये आपका गल्फ स्ट्रीम, ठीक है, ब्राजीलियन, उत्तरी विषुवत रेखीय, दक्षिणी विषुवत रेखीय, ठीक है। ये ये जो है आपका अटलांटिक महासागर की जलधाराएं हैं, वो भी गर्म वाला, ठीक है। और ठंडी जलधाराएं कौन सी है? फ्रॉकलेवे, फ्रॉकलैंड, कनारी, लोब्राडोर और बेजुएला, ये जो है ठंडी जलधाराएं हैं, ठीक है। अब आता है आपका विश्व के प्रमुख छोटे देश बढ़ते क्रम में, तो जो है सबसे छोटा देश है वेटिकन सिटी, उसके बाद उसके बाद आता है हॉलैंड, उसके बाद सेंट पोरो, नारू और मालदीव, ठीक है। तो पहले जो सबसे छोटा जो देश है उसका नाम है वेटिकन सिटी। अब आता है आपका पृथ्वी के भूपृष्ठ पर सर्वाधिक तत्व, सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन की मात्रा है, ठीक है, जो भूपृष्ठ पे जो मौजूद है उसमें सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन है। उसके बाद सिलिकॉन सत्ताईस दशमलव सेवन टू परसेंट है, एल्यूमिनियम जो है eight point one three percent है और लोहा पाँच परसेंट है। उसके बाद है सर्वाधिक फसल उपज करने वाला राज्य। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा गेहूं, गन्ना, जौ और आलू की खेती की जाती है। पश्चिम बंगाल में चा, चावल और जूट की खेती की जाती है। गुजरात में जो है मूंगफली की खेती की जाती है। राजस्थान में सबसे ज़्यादा सरसों होता है। आंध्र प्रदेश में होता है आपका मक्का। मध्य प्रदेश में सोया और दाल, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा ये राज्य है जो सबसे ज़्यादा उत्पादन करते हैं, ये इसमें जो दिया हुआ है, ठीक। अब उसके बाद आता है रुपया या रुपया जो है मुद्रा चलने वाला विश्व के देश, मतलब कहाँ कहाँ पे रुपया जो है चलता है, ठीक है। तो वो आपका कौन कौन सा है? पहला है भारत, ठीक है, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, इंडोनेशिया, मालदीव, मॉरिशस और सेशल्स, ठीक है। ये जो है आपके रुपया चलता है इन इन देशों में, ठीक है। उसके बाद आता है यूरो। यूरो मुद्रा अपनाने वाले देश कौन कौन से हैं? इसमें आपके हैं स्पेन, ठीक है, ऑस्ट्रिया, पुर्तगाल, फ्रांस, जर्मनी, यूनान, ठीक है। उसके बाद है Estonia, Finland, Netherland, Slovenia, Malta, San Marino, Andorra, Ireland, Luxembourg, Belgium और बुल्गारिया, ठीक है। ये इतने हैं जहाँ पे यूरो चलता है, ठीक है, मुद्रा। अब आता है आपका पाउंड। पाउंड जो है कहाँ कहाँ पे चलता है ये मुद्रा? लेबनान, साइप्रस, सीरिया, सूडान, मिस्र, ग्रेट ब्रिटेन, जो कि इंग्लैंड जो है वहाँ पे पाउंड चलता है, माल्टा और आयरलैंड, ठीक है। अक्सर आप भारत में ही अगर कहीं जाते होंगे केक खरीदने तो वहाँ पे पूछा जाता है कितना पाउंड का चाहिए, तो एक सिर्फ केक उदाहरण है जहाँ पे आपको मिलता है पाउंड का।
कुछ देश में अपनाए गए मुद्राएं जो है, म्यांमार में जो है क्यात होता है, ठीक, अफगानिस्तान में अफगानी, चीन में युआन मुद्रा का नाम है, भूटान में नुगलट्रम, इराक में और अल्जीरिया, जॉर्डन, कुवैत वगैरह में जो है दिनार यूज करते हैं, ठीक है, मुद्रा। उसके बाद है मंगोलिया में तुगरिक, मलेशिया में रिंगरिट और लाओस में न्यूक्ली प्लाव, थाईलैंड में बहत, जापान में एन। जापान में जो है एन मुद्रा यूज किया जाता है। खास करके डॉलर जो है, डॉलर कौन कौन से जो है देश में अपनाए गए हैं, उसमें ताइवान आता है आपका, ब्रुनेई आता है, हांगकांग आता है, गुआम आता है, सिंगापुर आता है, जिम्बाब्वे आता है। कनाडा है आपका, बरमूडा है, अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, ठीक है। ये सारे देश हैं जहाँ पे डॉलर यूज होता है, ठीक। अब आ, आते हैं रियाल जो है मुद्रा अपनाने वाले देश कौन कौन से हैं, वो है आपकी Iran, Qatar, Cambodia, Oman, Saudi Arab, Yemen और ब्राज़ील, ठीक है। ये मुख्य देश हैं जहाँ पे रियाल मुद्राएं यूज की जाती हैं, ठीक है। फ्रैंक मुद्रा जो है कहाँ कहाँ यूज होते हैं, माली और फ्रांस में, ठीक है। फ्रांस में फ्रैंक जो है मुद्रा अपनाया जाता है। अब आता है आपका रबी फसल की बुआई एवं कटाई का समय। रबी फसल किसको किसको कहते हैं? आलू आपका रबी फसल में आता है, गेहूं, जौ, मक्का, चना और सरसों, ये सब <clears throat> जो है रबी फसल के अंतर्गत आता है। रबी फसल कब बोया जाता है? ये बोया जाता है आपका रबी फसल जो है <clears throat> कब बोया जाता है? छः महीना आपका रबी फसल और छः महीना खरीफ फसल, ठीक है। तो इस समय जो है अभी वर्तमान में गेहूं की कटाई होने वाली है, जो कि अक्टूबर के आसपास में जो है, ठीक है, अक्टूबर के आसपास में रबी फसल की बुआई होती है और कटाई जो है इस समय होती है, ठीक है। रबी फसल जो है अक्टूबर से लेकर क्या अप्रैल मई के आसपास तक होता है। उसके बाद मई के बाद जो है जून जुलाई से लेकर के और अक्टूबर तक जिसकी कटाई होती है उसको कहते हैं हम खरीफ फसल, ठीक है। तो खरीफ फसल में कौन सा आता है? चावल, ज्वार, बाजरा, मक्का, तिल, तंबाकू, गन्ना, ठीक है, अरहर, जूट, कपास और मूंगफली। चूँकि गन्ना जो है फरवरी तक, फरवरी मार्च अप्रैल तक इसको काट लिया जाता है, ठीक है। मैक्सिमम फरवरी तक होता है, लेकिन उससे पहले ही ये अक्टूबर नवंबर तक ये तैयार हो जाता है, ठीक है। तो ये खरीफ फसल में आता है। करीब करीब जो है अब जो है गन्ना की बुआई होगी, अब अप्रैल के आसपास में जो है या मार्च में भी इसको बोया जाता है और अक्टूबर नवंबर तक ये तैयार हो जाता है, ठीक है, गन्ना। तो ये सारे जो है खरीफ फसल में आते हैं, ठीक। अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के नाम कुछ इंपॉर्टेंट है इसमें। इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे जो है नई दिल्ली में है। छत्रपति शिवाजी जो है टर्मिनल हवाई अड्डा मुंबई में है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस कोलकाता में है। मीनाम्बकस जो है अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा चेन्नई में है। बाबा साहेब अंबेडकर ये नागपुर में है।
और इधर आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल अहमदाबाद में है, गोपीनाथ बारदोलोई, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा गुवाहाटी में है, और चौधरी चरण सिंह लखनऊ में है, जयप्रकाश नारायण जो है पटना में है, ठीक है, राजा सासी जो है अमृतसर में है, ठीक है, तिरुवनंतपुरम जो है, तिरुवनंतपुरम जो है तिरुवनंतपुरम में ही है, गया वाला गया में ही है, ठीक है, त्रिची जो है वो आपका त्रिची में है, ठीक, और उसके बाद कालीकट जो है कोची कोझीकोड में है, ठीक है, कालीकट जो है अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पे है, कोझीकोड, ठीक। उसके बाद आता है शेख आलम, वो आपका है श्रीनगर, राजीव गांधी कहाँ पे है, हैदराबाद, और कोची अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा वो कोचीन में है, ठीक है। अब आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट जो है दर्रा कौन कौन सा है। जम्मू कश्मीर के प्रमुख दर्रे जो है आपका काराकोरम, जोजिला, बनियाला, बनिहाल और सुरजिला और परिम पंजाल, ठीक है, पीर पंजाल, ठीक है, पीर पंजाल जो है ये इंपॉर्टेंट जो है दर्रों का नाम है जो जम्मू कश्मीर के हैं। अब आता है हिमाचल प्रदेश के प्रमुख दर्रे कौन से हैं, शिवरोग, शिपकिला, बड़ा लाचा और रोहतांग, ठीक है, ये है आपका हिमाचल प्रदेश का प्रमुख दर्रा, ठीक है। उत्तराखंड का कौन सा है, माना दर्रा, नीति दर्रा, लिपुलेख दर्रा, ठीक है, ये आपके कौन से उत्तराखंड के प्रमुख दर्रे हैं, ठीक है। अब है इसमें पवन द्वारा निर्मित स्थलाकृति, इसमें ईसेलवर्ग, वरखान, सीप, छत्रकशिला, रिपल्स, यारदांग, ठीक है, लैतिस, नीडल्स, ड्यूगेन, लोयस मैदान, ठीक है, ये है आपका पवन द्वारा निर्मित स्थलाकृति। उसके बाद है आपका नदी द्वारा निर्मित स्थलाकृति कौन सा है, केनियन, वी घाटी, गोखुर, गार्ज, ठीक है, क्यूएस्तु, एस्चुअरी और डेल्टा, ठीक है, ये है जो नदी द्वारा निर्मित स्थलाकृति, ठीक है। अब है आपका आंतरिक ग्रह, मर्क्यूरी जो है, मरकरी जो है बुध को कहते हैं, वेनस शुक्र को कहते हैं, अर्थ पृथ्वी, मार्स को मंगल कहते हैं, ठीक है। ये जो आंतरिक ग्रह में है वो आता है आपका बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ठीक है। पृथ्वी की अपेक्षा सूर्य से निकटतम ग्रह को आंतरिक ग्रह कहते हैं, ठीक है। तो उसमें कौन कौन सा है आपका, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, इसको आंतरिक ग्रह कहते हैं। और बाह्य ग्रह किसको कहते हैं, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण को, ठीक। अब है सूर्य से दूरी के आधार पर ग्रहों का क्रम, ये आपका मरकरी है, फिर उसके बाद वेनस यानी कि शुक्र, फिर उसके बाद अर्थ, फिर उसके बाद मार्स, मंगल, जुपिटर, ठीक है, सैटर्न, यूरेनस एंड नेपच्यून, ठीक है। ये आपका ग्रहों का क्रम है दूरी के आधार पे, सूर्य से कितनी दूरी पे, सबसे ज़्यादा दूरी पे कौन सा है, नेपच्यून, और सबसे पहले आपका मरकरी आता है।
ठीक है। अब आता है केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार द्वारा प्रमुख कर, मतलब केंद्र सरकार कौन कौन सा उसका कर है, उसमें है उत्पादन शुल्क, ठीक है, निगम कर, आयकर, ठीक है, उपहार कर, संपत्ति कर और सीमा कर, ठीक है, ये आपका केंद्र सरकार के अंतर्गत आता है। और राज्य सरकार के कौन से कर हैं, इसमें भू भू राजस्व कर, बिक्री कर, मनोरंजन कर, स्टाम्प कर, पथ निर्माण कर, मोटर वाहन कर, ठीक है, और, और वाहन कर, ठीक है। ये जो कौन सा है, मोटर वाहन कर और पथ निर्माण कर, ये जो है आपके जो है राज्य सरकार के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, ये जो भी कर हैं, ठीक है। उसके बाद सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य जो है, इसमें है अमेरिका, ब्रिटेन, चाइना, फ्रांस और रसिया, ये जो है सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य हैं, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ में प्रमुख भाषा कौन सा प्रमुख भाषा है, स्पेनिश, रसिया, फ्रेंच, अरबी, चाइनीज और इंग्लिश, ठीक है, उसके जो है प्रमुख भाषाएं हैं, ठीक। भारत के गवर्नर जनरल के गवर्नर जनरल कैनिंग एवं डलहौजी के शासनकाल में कार्य, इसमें लॉर्ड कैनिंग के समय में कौन कौन सा कार्य हुआ है, विश्वविद्यालय का गठन, हाईकोर्ट का गठन और प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, इसका गठन किया गया है किसके द्वारा, लॉर्ड कैनिंग द्वारा। और लॉर्ड डलहौजी द्वारा क्या क्या किया गया शासनकाल में, राज हड़प नीति, भारतीय रेल की शुरुआत और डाक टिकट जारी, मतलब इतने काम जो है लॉर्ड डलहौजी के समय में किया गया है, ठीक है। अब आता है आपका भारत के गवर्नर जनरल चैम्सफोर्ड के शासनकाल में कार्य, ये है असहयोग आंदोलन 1920 में हुआ था, होम रूल एक्ट 1916 में, जालिया बाग जालियांवाला बाग जो है 1919 में हुआ था और खिलाफत आंदोलन 1920 से 22 में हुआ था, रॉलेट एक्ट जो है 1919 में हुआ था, ठीक है, जिसको हम आ, काला कानून कहते हैं, संदेह के आधार पर पकड़ना, ठीक है। अब है इसमें इकहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है तीन भाषाएं जोड़े गए थे, जिसमें नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी है। ये संविधान आप पढ़ेंगे तो उसमें आपको मिलेगा, ठीक है। खूनी रविवार जो है 1905 को हुआ था ईस्वी में, रूसी क्रांति 1917 में, मुस्लिम लीग की स्थापना जो है 1906 ईस्वी में हुई थी, ठीक है। बयानवे संविधान संशोधन के द्वारा चार भाषाएं जोड़े गए थे, उसमें बोडो है, संथाली, डोगरी और मैथिली, ये चार भाषा को जोड़ा गया है बानवे संविधान संशोधन में, ठीक है। अब आता है आपका राज्यसभा सदस्य जो भारत का प्रधानमंत्री बना हो, ठीक है, जो राज्यसभा से जो जाते हैं उनमें कितने ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो भारत के बने हैं, ठीक है। उसमें राज्यसभा से जो है इंदिरा गांधी जब राज्यसभा में थी तब उनको प्रधानमंत्री बनाया गया था, ठीक है, और H C H D Deve Gowda, ठीक है, और आई के गुजराल, ठीक है, और डॉक्टर मनमोहन सिंह, ये चार लोग ऐसे हैं जो राज्यसभा के सदस्य थे जिनको भारत के प्रधानमंत्री बनाए गए हैं, ठीक है।
अब आता है भारत सैन्य प्रशिक्षण केंद्र, मिलिट्री एकेडमी जो है कहाँ पे है? देहरादून में। एयरफोर्स एकेडमी हैदराबाद में, नेवी एकेडमी जो है वो कोचीन में है, ठीक है। अब आता है शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार धाम, वो जो है आपका क्या है? बद्रीनाथ उत्तर में है जो कि उत्तराखंड, पुरी धाम पूरब में जो कि उड़ीसा में है, द्वारिका पश्चिम गुजरात में और श्रृंगेरी दक्षिण जो कि कर्नाटक में, ठीक है। ये शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार धाम है, ठीक है, बद्रीनाथ, पुरी धाम, द्वारिका और श्रृंगेरी, ठीक। अब आता है दिल्ली सल्तनत का क्रमिक वंश, गुलाब खिले तो सांस लो। यह है आपके दिल्ली सल्तनत का क्रमिक वंश, मतलब पहले कौन सा गुलाब वंश, गुलाम वंश आया, उसके बाद खिलजी वंश, उसके बाद तुगलक वंश, उसके बाद सैयद वंश, उसके बाद लोदी वंश, ठीक है। ये है आपके दिल्ली सल्तनत के जो है क्रमिक वंश, ठीक है। अब आता है मुगल सम्राट के शासक एवं मकबरा। इसमें क्या है, एक trick है, भाज शाह, शेर शाह, कादिस और दौसा, ठीक है। भाज शाह, शेर शाह, कादिस और दौसा, ये आपका trick है। इसमें जो है उसके मकबरा का नाम है बाबर, यानी कि बी से बाबर, और उसका कहाँ है काबुल, ये वाला का जो है, फिर दी से दिल्ली और स से सिकंदर, सी से सिकंदर और फिर श से शहादरा, अ से आगरा और दौ से दौलताबाद और सा से सासाराम, ठीक है। ऐसा आपका trick है, भाज शाह, शेर शाह, कादिस और दौसा। बाबर का कहाँ है मकबरा? काबुल में। हुमायूं का है दिल्ली, अकबर का सिकंदर, जहांगीर का शहादरा, ठीक है, और शाहजहां का आगरा, औरंगजेब का दौलताबाद और शेर शाह सूरी का सासाराम, ठीक है। ये आपके हो गए मुगल सम्राट के शासक एवं मकबरा, भाज शाह, शेर शाह, कादिस और दौसा, ऐसे याद कर सकते हैं, या तो फिर अगर आपको ऐसे भी याद करना है बाबर का काबुल, हुमायूं का दिल्ली, ऐसे तो ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट आता है मगध साम्राज्य के राजवंश एवं संस्थापक। जो है हर्यक वंश का संस्थापक कौन थे? बिंबिसार। शिशुनाग के शिशुनाग, नंद वंश के संस्थापक महापद्म नंद और मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य, शुंग वंश के संस्थापक पुष्यमित्र शुंग, ठीक, और कण्व वंश का संस्थापक वासुदेव और सातवाहन का संस्थापक जो है सिमुक, ठीक है। ये मगध साम्राज्य के राजवंश एवं उसके संस्थापक हैं, इंपॉर्टेंट, इसको आप देख सकते हैं, ठीक। अब आता है बाबर के द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्ध, पान खो घर चल, पानीपत, खानवा, चंदेरी और घाघरा। पानीपत का युद्ध जो है 1526 में हुआ था, खानवा का युद्ध जो है 1527 में और चंदेरी का 28 में 1528 और घाघरा का 1529। तो इसको याद कर सकते हैं, पान खो चल घर, छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस, ऐसे करके याद कर सकते हैं, तो आपको ये आसानी से याद हो जाएगा, ठीक। हुमायूं द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्ध, इसमें है कि दबेरा चोर बासर, ठीक, ऐसे कर सकते हैं। दबेरा युद्ध 1531 में, चौसा जो है पंद्रह सौ उनतालीस, बिलग्राम 1540 और सरहिंद 1555 में, ठीक है। ये जो है हुमायूं द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्ध हैं, ठीक है। अब आता है दिल्ली सल्तनत का क्रमिक वंश के संस्थापक, ठीक है। उसमें कौन कौन संस्थापक? पहले कुतुबुद्दीन ऐबक, फिर जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, फिर गयासुद्दीन तुगलक, फिर खिज्र खां और बहलोल लोदी। ये दिल्ली सल्तनत का क्रमिक वंश, ठीक है। अब आता है आपका मुगल सम्राट अकबर के कुछ महत्वपूर्ण कार्य। दास प्रथा का अंत कब हुआ था? पंद्रह सौ बासठ में। तीर्थ यात्रा समाप्त हुआ था पंद्रह सौ तिरसठ में। जजिया कर समाप्त कब हुआ था? पंद्रह सौ चौसठ में। फतेहपुर सिकरी की स्थापना पंद्रह सौ पचहत्तर में। मजहर की घोषणा पंद्रह सौ उन्यासी में, ठीक है। दीन इलाही की स्थापना जो है पंद्रह सौ बयासी में और इलाही संवत की शुरुआत पंद्रह सौ पचासी में की गई थी, ठीक है। अब आता है आपका प्रोटोजोआ से होने वाले रोग। प्रोटोजोआ से होने वाले कौन कौन से रोग है? जिसमें जो है आपका आता है पेचिस, ठीक है, पेचिस, कालाजार, मलेरिया, सोने की बीमारी और पायरिया। ये होता है जब प्रोटोजोआ जो है से होने वाले रोग, मतलब प्रोटोजोआ के कारण जो है ये रोग होते हैं। कवक से होने वाले कौन से रोग है? एक्जिमा, दाद, दमा, खुजली और गंजापन, ठीक है, ये कवक से रोग होते हैं, ठीक। उसके बाद आता है आपका जीवाणु से होने वाले रोग, जो है इसमें डिप्थीरिया, ठीक है, प्लेग, सिफिलिस, टिटनेस, काला खांसी, कुष्ठ, टाइफाइड और निमोनिया और हैजा, ये सारे जो हैं रोग जो होते हैं जीवाणुओं से होते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है विषाणु से होने वाले रोग कौन से हैं? एड्स, ठीक है, डेंगू, पोलियो, इन्फ्लुएंजा, चेचक, छोटी माता, गलसुजा, गलसुआ और खसरा, ट्रेकोमा, हेपेटाइटिस, मेनिंजाइटिस और हर्पिस और रेबीज, ये विषाणु से होने वाले रोग हैं, ठीक है। अम्ल की उपस्थिति, सिरका में कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक अम्ल, ठीक है। सोडा वाटर जो है उसमें जो है कार्बनिक अम्ल होता है। सेब में मौलिक अम्ल होता है। अंगूर में टार्टरिक एसिड अम्ल होता है, ठीक है। नारंगी और नींबू में साइट्रिक अम्ल होता है और दूध और दही में लैक्टिक एसिड यानी लैक्टिक अम्ल होता है, ठीक है। इसमें अम्ल की ये उपस्थिति है। अब है प्रमुख खेल ट्रॉफी, इसमें जो है फुटबॉल में कौन कौन सा कप है? फीफा वर्ल्ड कप, ठीक है, फीफा वर्ल्ड कप जो होता है, फीफा कप, रॉबर्ट्स कप, ठीक है, Caesars cup, Subroto cup, Santosh cup, Euro cup, Durand cup, Merdeka cup इत्यादि, ठीक है। इतने सारे जो हैं फुटबॉल के ये ट्रॉफी हैं, ठीक है। अब आता है बैडमिंटन के, बैडमिंटन का कौन सा है? अमृत दीवान कप, नारंग कप और चड्डा कप, ये सारे जो हैं बैडमिंटन के कप हैं, ठीक है। उसके बाद आता है क्रिकेट। क्रिकेट में कौन सा है? Ranji cup, Jhansi cup, Duleep cup, Dev Deodhar cup और Irani cup, C K Naidu cup, ठीक है। Deodhar cup, Irani cup, C K Naidu cup, ये होते हैं आपके क्रिकेट के, ठीक है। और हॉकी के क्या होते हैं? Maharaja Ranjit Singh cup, Aga Khan Rangaswamy, Beighton cup और ध्यानचंद, इंदिरा गांधी कप, नेहरू और सिंधिया, ठीक है। ये होते हैं हॉकी के कप, ठीक है। इतने सारे क्वेश्चन हैं आपके, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें एक ही वीडियो में आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी वगैरह सारी चीज़ें कवर हो गए। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है आप इसको एक एक करके नोट्स बना सकते हैं, या तो एक दो बार वीडियो देख लेंगे तो आपका ये कवर हो जाएगा। इसमें सारा जो है हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी, साइंस, ये सारे इसी वीडियो में कवर है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। Thank you for watching video, have a nice day.